नमस्कार दोस्तों, मैं आलोक सिंह आपका अपने YouTube channel gyanganga alok पर हार्दिक स्वागत करता हूं। Salary arrear IFMS 3.0 पर बनाए जा रहे हैं, लेकिन बार-बार अलग-अलग प्रकार की समस्याएं आ रही हैं, जिसके कारण से मेरे व्यूअर्स मुझे कई प्रकार के मैसेजेस करते हैं। तो आज भी एक ऐसी ही समस्या का हम समाधान खोजेंगे कि कार्मिक का पे एंटाइटलमेंट बना लिया गया है, परंतु बिल जनरेट नहीं हो रहा है। तो मेरे जो व्यूअर हैं उन्होंने मुझे मेल किया था, मैं आपको पहले मेल दिखा देता हूँ। ये है वो मेल, यहाँ लिखा गया है कि कार्मिक का 13 अगस्त 23 से 31 अगस्त 24 की 3 पे एंटाइटलमेंट हिस्ट्री बना ली है, लेकिन बिल जनरेट करते समय एरर आ रही है। एरर क्या बता रहे हैं? Salary arrear bill of this employee is pending, यानी इस, इस एम्प्लॉय का जिसका कि आप बिल बना रहे हैं उसका Salary Arrear bill पहले से ही pending है। अब ये मैसेज क्यों आ रहा है, जबकि वो बता रहे हैं कि मैंने और कहीं पर इसका बिल नहीं बनाया है। तो हम देखते हैं कि क्या प्रक्रिया है और इसका क्या समाधान है। वीडियो में आप अंत तक बने रहिए, हो सकता है ये समस्या आपको भी आ रही हो तो उसका भी समाधान हो जाए। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। यह केस मेरे पास बाड़मेर के मेरे व्यूअर ने भेजा है। तो अब उनका हम समाधान कैसे करेंगे, उनके पास जो मैसेज आ रहा है वो क्यों आ रहा है। मैसेज जब एंटाइटलमेंट सही है, सब कुछ सही है, तो salary arrear bill of this employee ID is pending, reference number ये बता रहा है। तो इसका तात्पर्य ये है कि ये बिल या तो IFMS पर कहीं बना हुआ है या पे एंटाइटलमेंट हिस्ट्री कहीं मिस्टेक है। तो हम जब चेक करेंगे तभी बता पाएंगे। तो हम देखते हैं इसका क्या समाधान है। तो हम आ चुके हैं डीडीओ के लॉगिन में और यहाँ पर हम बिल सेक्शन में जाते हैं, सैलरी एरियर पर जाते हैं। सैलरी एरियर पर जाने पर आप जो दूसरा ऑप्शन है सैलरी एरियर का, इसको आपको सेलेक्ट करना है। सैलरी एरियर को जैसे हम सेलेक्ट करते हैं, हमारे सामने ये जो भी एंटाइटलमेंट क्रिएट की गई है उस एम्प्लॉय के लिए वो यहाँ पर प्रदर्शित हो रही हैं और आप चाहे तो यहाँ से इसको व्यू करके देख भी सकते हैं।
अब हम यहाँ पर बिल को प्रोसेस करने के लिए जनरेट बिल पर क्लिक करके देखते हैं। देखिए, देखें हमें क्या मैसेज मिल रहा है। जनरेट बिल पर हमने क्लिक किया तो हमारे सामने मैसेज आ रहा है, आर you sure? तो हमें इसको कंफर्म कर देना है और यस पर क्लिक कर देना है। वार्निंग मैसेज आ रहा है तो वार्निंग से आप डरें नहीं, ये एक सामान्य प्रक्रिया है। यस पर आपको क्लिक कर देना है। यस पर जैसे आप क्लिक करते हैं, देखिए जैसे ही हम यस पर क्लिक करते हैं तो मेरे पास भी वही मैसेज आ रहा है जो कि इन्होंने मेल में किया है। Salary arrear bill of this employees pending reference number, और ये यहाँ रेफरेंस नंबर उसका दिया हुआ है। तो इसे साफ पता चल रहा है कि इस प्रकार का कोई बिल इनका बना हुआ है और जब तक वो बिल pending रहेगा, ध्यान दीजिए जब तक वो बिल pending है तो आप नया salary arrear नहीं बना पाएंगे। IFMS में ये प्रक्रिया है कि जब तक कोई salary arrear bill pending है तब तक आप अगला salary arrear bill नहीं बना पाएंगे। ये ध्यान दीजिए, IFMS में और paymanager में ये अंतर किया गया है कि जब तक एक salary arrear bill कहीं पर भी pending है किसी भी कार्मिक का, तब तक आप नया salary arrear bill उसका नहीं बना पाएंगे। तो ये तो स्पष्ट हो गया कि इस कार्मिक का कोई salary arrear bill कहीं ना कहीं pending है। अब हमें सर्च करना है कि वास्तव में क्या कोई salary arrear bill इस प्रकार से pending है। तो हमने इसके रेफरेंस नंबर को यहाँ पर कॉपी कर लिया, कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद में अब हम बिल स्टेटस को चेक करेंगे IFMS पर। यहाँ पर है बिल स्टेटस। बिल स्टेटस पर हम क्लिक करते हैं। जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जितने भी बिल हैं वो दिखाई देंगे। तो पहले आपको यहाँ पर रेफरेंस नंबर वाइज बिल को सर्च कर लेना है, क्योंकि हमने रेफरेंस नंबर नोट कर रखा है। क्या इस रेफरेंस नंबर का कोई बिल pending है या नहीं है, पास है, जो भी है। तो रेफरेंस नंबर वाइज पर हम क्लिक करेंगे। रेफरेंस नंबर वाइज पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम वो रेफरेंस नंबर इंसर्ट कर देते हैं। जैसे इंसर्ट करेंगे, सर्च के ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ कह रहा है IFMS employee error no data found, यानी यहाँ पर इस रेफरेंस नंबर का कोई भी बिल pending IFMS 3.0 पर नहीं है। तो फिर समस्या आखिर है क्या? समस्या IFMS 3.0 पर बिल भी pending नहीं है, फिर भी नया salary arrear bill process नहीं हो रहा है।
अब सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जब तक हम इस समस्या का सॉल्यूशन नहीं करेंगे तब तक इस कार्मिक का salary arrear bill नहीं बनेगा। तो हमें ध्यान देना चाहिए कि IFMS और paymanager लगभग सेम से ही हैं। फरवरी के बाद paymanager से IFMS 3.0 पर डेटा ट्रांसफ़र हुआ है। अब हम एक प्रयास करते हैं कि यहाँ पर अगर बिल pending नहीं है तो क्या paymanager पर pending है, तो अब हम इन्हीं डीडीओ की paymanager आईडी पर लॉगिन करेंगे और वहाँ पर इस बिल को हम सर्च करेंगे। अब हम पहुँच चुके हैं इन्हीं डीडीओ की paymanager आईडी पर, हमने लॉगिन कर लिया है। यहाँ पर हम उस रेफरेंस नंबर वाले बिल को सर्च करते हैं। तो यहाँ हम रिपोर्ट सेक्शन में जाएंगे। रिपोर्ट सेक्शन के अंदर डीडीओ रिलेटेड रिपोर्ट में यहाँ पर डीडीओ रिलेटेड रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे। ध्यान दीजिए कहाँ सर्च करना है, रिपोर्ट सेक्शन में। रिपोर्ट सेक्शन में डीडीओ रिपोर्ट्स में, डीडीओ रिपोर्ट में आप जाएंगे तो डीडीओ रिलेटेड रिपोर्ट दिखाई देगी। फिर यहाँ पर डीडीओ वाइज बिल डिटेल दिखाई देगी, क्योंकि हमें ये पता नहीं है कि हमें किस महीने में सर्च करना है। तो हम पूरे दिन अगर paymanager पर हर महीने को खोल कर सर्च करते रहेंगे तो ये कभी भी संभव नहीं होगा कि हम बिल को ढूंढ पाएँ। तो यहाँ पर डीडीओ वाइज और यदि टीवी नंबर वाले रिपोर्ट निकालेंगे तो उसमें pending बिल का टीवी नंबर नहीं आता है, इसलिए वहाँ वो प्रदर्शित नहीं होगा। तो डीडीओ वाइज बिल डिटेल में हम क्लिक करेंगे। डीडीओ वाइज बिल डिटेल में जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर 24-25 का हम बिल देखते हैं। शो रिपोर्ट पर हम क्लिक करेंगे। शो रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे तो एक पीडीएफ डाउनलोड होगी। यहाँ पर उसको हमने सेव कर लिया। अब वो सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद में हम इस पीडीएफ को ओपन करके देखते हैं। अब हमारे सामने वो रिपोर्ट आ चुकी है जिसको अभी अभी हमने डाउनलोड किया था। अब यहाँ पर फाइंड ऑप्शन का उपयोग करके मैं फाइंड करता हूँ उस बिल को, तो आप देख रहे हैं कि वो बिल यहाँ पर प्रदर्शित हो रहा है। ग्यारहवें नंबर का बिल है, बारह बारह अप्रैल 2024 को ये बनाया गया बिल है। 12 अप्रैल 2024 को ये बिल बनाया गया है। ये salary arrear का है, इसका अमाउंट यहाँ दिया हुआ है, जो भी है। अब इसका स्टेटस क्या है वो भी मैं आप देख लें। टीवी नंबर इसका जनरेट नहीं हुआ है, इसका मतलब ये pending है। जिन बिलों का टीवी नंबर आ चुका है वो pending नहीं है। इस बिल के आगे टीवी नंबर नहीं है, टीवी डेट नहीं है, इसका मतलब ये डीडीओ के पास ही pending है। तो IFMS 3.0 पर जो एरर मैसेज शो हो रहा है वो बिल्कुल सही है। ये बिल यहाँ पर pending है। जब तक ये, क्योंकि IFMS 3.0 और paymanager दोनों लगभग एक जैसे हैं। paymanager को हम IFMS 2.0 बोलते थे और IFMS जो वर्तमान में चल रहा है उसको हम 3.0 बोलते हैं। और paymanager से ही डेटा वहाँ पर फैच होकर जाता है। यदि दोनों में से कहीं पर भी कोई चीज़ pending है तो आपका एरियर बिल नहीं बनेगा। तो हमने उस समस्या का समाधान तो खोज लिया कि ये बिल क्यों नहीं बन रहा है, क्योंकि यहाँ पर ये बिल pending है। अब वापस हम जाते हैं paymanager पर। अब हम paymanager पर आ चुके हैं। अब हमें क्या करना है, जो बिल डीडीओ के पास pending है उन बिलों को हमें डिलीट करना है, क्योंकि जब तक यहाँ pending रहेंगे तब तक हम कोई भी बिल नहीं बना पाएंगे salary arrear का। इसके लिए हमें ऑथराइजेशन में जाना है, बिल स्टेटस पर क्लिक करना है। पहले देखना है कि वो बिल pending है या नहीं है। तो हमने अप्रैल सेलेक्ट कर लिया, 2024 सेलेक्ट कर लिया और salary arrear पर देखेंगे कि वो बिल pending है अथवा नहीं है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर ये बिल pending दिखाई दे रहा है, वही बिल है और ये केवल प्रोसेस हुआ है, डीडीओ फॉरवर्ड भी नहीं हुआ है और उसके बाद में ट्रेजरी फॉरवर्ड भी नहीं हुआ है। तो जब तक इस बिल को हम डिलीट नहीं करेंगे तब तक वहाँ हमें ये समस्या दिखाता रहेगा। अब इसके लिए हमें क्या करना है, वापस उस पर जाना है बिल एलोकेशन पर। बिल एलोकेशन पर जाकर बिल मॉडिफिकेशन में जाएंगे हम और यहाँ पर देखिए ये बिल दिखाई दे रहा है, इस बिल को हमें डिलीट करना है। ये रहा पाँच नौ सौ अस्सी वाला बिल, ये रहा salary arrear का, इसको हमें डिलीट करना है। तो डिलीट डाटा पर हम क्लिक कर देंगे। डिलीट डाटा पर जैसे ही क्लिक करेंगे आ, आपसे कंफर्मेशन मांगेगा, क्योंकि मैंने स्क्रीन को थोड़ा कट किया हुआ है इसलिए कंफर्मेशन ऊपर चला गया है, तो कंफर्मेशन आपको शो नहीं हो रहा होगा। तो वहाँ पर कंफर्मेशन में आपसे पूछेगा are you sure want to delete the record, तो आपको ओके के बटन को प्रेस कर देना है। यहाँ से ये बिल प्रोसेसिंग में आ गया, bill deleted successfully. Bill deleted successfully के बाद में से वो बिल यहाँ से गायब हो चुका है। अब हम वापस IFMS में चलते हैं और देखते हैं कि अब वो बिल प्रोसेस हो रहा है अथवा नहीं। अब हम IFMS 3.0 के डीडीओ लॉगिन में आ चुके हैं। यहाँ पर वापस वही प्रोसेस अडॉप्ट करेंगे, salary arrear bill पर क्लिक करेंगे। Salary arrear bill पर क्लिक करेंगे तो salary arrear आपको जो पहले तीन दिखाई दे रहे थे एंटाइटलमेंट वो दिखाई देंगे यहाँ पर। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो ये एंटाइटलमेंट आपको दिखाई दे, दे रहे हैं। अब उसके बाद में यहाँ पर ऑप्शन है जनरेट बिल का, जिस बिल को हम जनरेट करने की कोशिश कर रहे थे और जहाँ पर एरर शो हो रही थी उसी बिल को हम वापस क्लिक कर रहे हैं। वार्निंग मैसेज आ रहा है, यस क्लिक कर देंगे। यस पर क्लिक करने के बाद देखिए हमें क्या मैसेज मिलता है। Salary bill of this employee is pending, the reference number are ये। अभी भी ये pending दिखा रहा है और वही बिल pending दिखा रहा है जो कि हमने डिलीट किया था। तो इसका तात्पर्य ये है कि paymanager से IFMS 3.0 पर जब डाटा सिंक होगा, यानी paymanager का डाटा सिंक होकर वापस paymanager से IFMS 3.0 पर आएगा, तब ये बिल प्रोसेस हो पाएगा। उससे पहले ये प्रोसेस नहीं होगा। हमने जो इसकी समस्या थी कि बिल pending जो दिखा रहा था, उस समस्या का समाधान कर दिया है। हो सकता है ये 24 घंटे ले, हो सकता है ये बहत्तर घंटे में डेटा को सिंक करे। हमने बहत्तर घंटे से अधिक का इंतजार कर लिया है। अब हम वापस उसी जगह पर हैं जहां से हम बिल जनरेट करने का प्रयास कर रहे थे और हमें एरर मैसेज मिल रहा है। तो अब वापस हम प्रयास करते हैं, देखते हैं कि डेटा सिंक हुआ है अथवा नहीं हुआ है। अगर नहीं हुआ है तो फिर आपको मेल करना होगा। चलिए एक बार हम प्रयास करते हैं। यहाँ चेकबॉक्स पर क्लिक करना है आपको। चेकबॉक्स पर क्लिक करके यस करेंगे हम। यस करेंगे, देखते हैं क्या मैसेज मिल रहा है। तो यहाँ हमें मैसेज वही मिल रहा है जो हमें पहले मिल रहा था। इसका तात्पर्य ये हुआ कि केवल बिल डिलीट करना पर्याप्त नहीं है, ऑटोमेटिक सिंक डेटा नहीं हो रहा है। अब आपको इसके लिए employee help desk IFMS पर मेल करना होगा। आपको मेल एड्रेस कहाँ से मिलेगा, चलिए वो मैं आपको बता देता हूँ। मेल एड्रेस सर्च करने के लिए आपको आना है यहाँ पर IFMS के मेन इंटरफेस के ऊपर, और यहाँ इस जगह आपको, मैं आपको जूम करके एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ मैंने जूम भी कर दिया, मार्क भी कर दिया है। यहाँ कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन आपको मिलेगा। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने तो आपके सामने ये इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको एम्प्लॉई ईमेल आईडी, माफ़ कीजिएगा, हेल्प डेस्क ईमेल आईडी दिखेगी यहाँ पर, जो कि मैंने ब्लर की हुई है। और यहाँ पर आपको विभिन्न प्रकार के फ़ोन नंबर मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पर फ़ोन से आपका संपर्क नहीं हो पाएगा क्योंकि ये नंबर IFMS budget head के हैं, टेंशन और पेंशन डिपार्टमेंट से संबंधित हैं। आपको एम्प्लॉय हेल्प डेस्क के ईमेल आईडी पर मेल करना है। जो भी प्रकरण है, किस प्रकार से मेल करेंगे, मैं आपको मेल का प्रारूप भी दिखा देता हूँ। ये देखिए मेल का प्रारूप है जो मैंने अपने ईमेल एड्रेस से भेजा हुआ है, और जहाँ भेजना था उसका ईमेल एड्रेस मैंने आपको बता दिया। यहाँ डीडीओ कोड लिखेंगे, डीडीओ का नाम लिखेंगे, किस ट्रेजरी से संबंधित है, ऑफिस आईडी और उसके बाद में ऑफिस का नाम। फिर यहाँ पर अपना मैसेज लिख दीजिए कि जब जो भी एम्प्लॉय आईडी है एम्प्लॉय की, जिसका कि हम एरियर बना रहे हैं, वाले कर्मचारी का Salary Arrear बनाया जा रहा है तो ये मैसेज शो हो रहा है। तो ये मैसेज जो आपको शो हो रहा है वो भी यहाँ पर आप पेस्ट कर दें। और संभव हो तो अटैचमेंट के रूप में एक वीडियो स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके आप उसमें छोटा सा जो प्रॉब्लम है उसका वीडियो बना के भी आप डाल दें तो हेल्प डेस्क वालों को बड़ी आसानी होगी आपकी सहायता करने में। मैंने यहाँ पर एक प्रॉब्लम का वीडियो डाल दिया है, छोटा सा वीडियो एक डेढ़ मिनट का, वो मैंने यहाँ पर इंसर्ट कर दिया है अटैचमेंट के रूप में। इस प्रकार मेल भेजने के बाद एक दो दिन में आपकी समस्या का पूर्णतः समाधान हो जाएगा। आशा करता हूँ मेरे द्वारा बताई गई प्रक्रिया से आपको जो ये प्रॉब्लम आ रही है उसका आप अपने व्यक्तिगत स्तर पर समाधान कर पाएंगे। धन्यवाद।